Hello friends, welcome to our channel Trending Pradesh. आज 22 मार्च है और आज के झारखंड से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बन सकते हैं उन सभी को आज के इस वीडियो Lecture में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। एक important announcement, previous video lectures में हम लोगों ने वर्तमान में कौन क्या है झारखंड में टॉप थर्टी अपॉइंटमेंट्स को कवर कर लिया है और आज से हम लोग अवार्ड्स पर कवर करने वाले हैं। अवार्ड्स को दो सेक्शन में बांटा गया है। पहला सेक्शन आज अपलोड हो जाएगा, दूसरा सेक्शन आज से दो दिन बाद अपलोड कर दिया जाएगा। पहले में जितना भी पद्मा अवार्ड झारखंड से रिलेटेड है उनको कवर किया जाएगा। उसके बाद साहित्य अकादमी अवार्ड्स को कवर कर लिया जाएगा, ध्यानचंद अवार्ड और आपका द्रोणाचार्य अवार्ड, ये चार अवार्ड्स को एक वीडियो Lecture में कवर करेंगे। और जितना भी रिमेनिंग अवार्ड्स है, रेस्ट ऑफ द अवार्ड्स, जिसमें आपका टोटल फिफ्टी अवार्ड्स है, उसे दूसरे Lecture में कवर किया जाएगा। ठीक, चलिए आज का करंट अफेयर्स Lecture काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत लोग बोल रहे थे कि सर आप इंडस्ट्रियल पॉलिसी जो प्रपोज्ड है एक अप्रैल से जिसे लागू किया जाना उस पर MCQ लाइए। तो आप क्वेश्चन नंबर छः से आठ जो है आज का, ये उसी पर बेस्ड है, वो पूरा इंडस्ट्रियल पॉलिसी पर ही बेस्ड है, उससे पॉसिबल क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। चलिए आज के लिए आपका पहला क्वेश्चन है, बीस मार्च को झारखंड आंदोलन आंदोलन से जुड़े किस राजनेता की फिफ्टी फर्स्ट पुण्यतिथि मनाई गई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A, Jaipal Singh Munda ji की फिफ्टी फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी मनाई गई है। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिन्हें देख लीजिए। बीस मार्च को जयपाल सिंह मुंडा को उनके फिफ्टी फर्स्ट पुण्यतिथि में पूरे झारखंड में याद किया गया है। जयपाल सिंह मुंडा का जन्म तीन जनवरी उन्नीस सौ तीन को हुआ था और उनकी मृत्यु बीस मार्च उन्नीस सौ सत्तर को हुई, हुई थी। ये दोनों ही डेट इंपॉर्टेंट है, जन्मतिथि और पुण्यतिथि, क्योंकि इनका योगदान झारखंड आंदोलन में सर्वोच्च है। मतलब सबसे अधिक अगर किन्हीं का कंट्रीब्यूशन एक तरह से देखा जाए तो वो जयपाल सिंह मुंडा जी का है। चलिए थर्ड पॉइंट है, वे एक जाने माने पॉलिटिशियन, पत्रकार, लेखक, संपादक, शिक्षाविद और उन्नीस सौ पच्चीस में ऑक्सफोर्ड ब्लू का खिताब पाने वाले हॉकी के एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी थे। तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है, उनकी कप्तानी में उन्नीस सौ अट्ठाईस के एम्स्टर्डम ओलंपिक में भारत ने पहला स्वर्ण पदक भी जीता था। आपको याद होगा कि ये जो ओलंपिक जो इवेंट होता है उसमें गोल्ड मेडल पाने वाले पहले कप्तान हैं आपके जयपाल सिंह मुंडा जी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट, हाँ ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये जो इक्विनॉक्स होता है ना, ये साल में दो बार होता है, जिसमें से एक बार आपको होता है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च को। इसमें क्या होता है, इस इक्विनॉक्स में जितना ही समय इक्वल डे और इक्वल नाइट दोनों में कोई डिफरेंस नहीं होता। जितना समय के लिए आपका दिन रहेगा उतना ही समय के लिए रात रहेगा। तो ये एक खगोलीय घटना है जिसे झारखंड से सिर्फ सिर्फ एक ही जगह से देखा गया है, वो है आपका हजारीबाग का बड़का गांव प्रखंड का एक गांव है जहां से इसे देखा गया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट घटना है। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिन्हें देख लेते हैं। इसमें ये उसकी फ़ोटो है, मेगालिथिक जो पत्थर है उसकी, और ये ये पत्थर जो है इसे कहा जाता है कि ये लगभग आपका माया सिविलाइजेशन के समय का ये पत्थर है। चलिए फर्स्ट पॉइंट है, झारखंड के हजारीबाग जिले के बड़का गांव प्रखंड स्थित पकरी बरवाडीह के मेगालिथिक स्थल में, ये याद रखिएगा, 20 मार्च को इक्विनॉक्स की खगोलीय घटना देखने को मिली है। एक्चुअली ये होता है 21 मार्च को ही, लेकिन इस बार इसे 20 मार्च को देखने को मिला है। उसके बाद है इक्विनॉक्स पॉइंट पर स्थित दो मेगालिथ पत्थरों के बीच बने वी आकार से सूर्य को दक्षिण यान से उत्तर यान की ओर दिशा बदलते देखा गया है। इक्विनॉक्स के कारण होने वाली ऐसी खगोलीय घटना बेल्जियम, इंग्लैंड, मध्य अमेरिका में भी देखा जाता है। वहीं झारखंड के बड़का गांव के पकरी बरवाडीह में ही सिर्फ ऐसा नज़ारा देखने को मिलता है। इतिहासकारों के अनुसार यह स्थल मध्य अमेरिका के माया सभ्यता, एज़टेक सभ्यता से मिलता जुलता है। आपको माया सभ्यता तो याद होगा ना, एक बार जब 2012 का समय आप याद करिए, काफ़ी रूमर्स उड़ा था कि 2012 के बाद जो है संसार खत्म हो जाएगा। ये रूमर्स क्यों उड़ा था आपको याद है ना? ये इसी माया सिविलाइजेशन के कैलेंडर के वजह से था। इसमें क्या था कि सिर्फ 2012 तक की ही बातें इस कैलेंडर में लिखी गई थी और जितनी भी बातें लिखी गई है उसमें से ज़्यादातर सच थी, इसीलिए लोगों ने अपने मन ही मन प्रिडिक्ट कर लिया कि 2012 के बाद पृथ्वी का नाश हो जाएगा और उस पर तो मूवी भी बना दी गई थी। खैर चलिए कोई नहीं, आपको ये छोटा सा जानकारी था जो मैंने बता दिया। 21 मार्च को दिन और रात बराबर होता है। इक्विनॉक्स का मतलब ही यही होता है, इक्वल डे इक्वल नाइट। इसलिए सूर्य दक्षिण यान से उत्तर यान की ओर करवट लेते दिखाई पड़ता है। चलिए थर्ड क्वेश्चन है, नीति आयोग द्वारा जारी की गई फरवरी महीने की डेल्टा रैंकिंग में झारखंड के किस जिले को शिक्षा के क्षेत्र में तीसरा स्थान मिला है? ओवरऑल नहीं पूछा जा रहा है, शिक्षा के क्षेत्र में पूछा जा रहा है। अब थोड़ा सा इस क्वेश्चन को समझ लेते हैं। देखिए जो डेल्टा रैंकिंग्स होती है ना, वो किसके द्वारा जारी की जाती है? नीति आयोग के द्वारा। और ये किस फील्ड में दिया जाता है? आकांक्षी जिला, जिसे इंग्लिश में एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट बोला जाता है, उनके लिए दिया जाता है। पूरे देश में टोटल कितने ऐसे ज़िले हैं? टोटल 112 ज़िले हैं। और जिसमें से झारखंड में कितने ज़िले हैं ऐसे? 19 ज़िले हैं। अब देखिए मैंने इसे याद करने का आपको तरीका भी बताया था। आप सारा का सारा 19 मत याद रखिए, जो पांच ऐसे ज़िले जो नहीं हैं इसमें शामिल उसे याद रखिए। चलिए इसका भी एक शॉर्टकट बता देते हैं आपको। आप पांच ज़िले को याद करने के लिए आप करिए, सरायकेला खरसावां एक कोल्हान प्रमंडल में हो गया, ये अलग हो गया। उसके बाद जितना भी चार जिला जो मैं गिनाऊंगा ना, सब आसपास में, मतलब सब एक दूसरे से बाउंड्री शेयर करते हैं। स्टार्ट करते हैं, चलिए जामताड़ा हो गया, ठीक, धनबाद हो गया, कोडरमा हो गया, उसके बाद आपका देवघर हो गया। देखिए जामताड़ा, धनबाद, कोडरमा, देवघर, ये चारों एक दूसरे से बाउंड्री शेयर करते हैं, सरायकेला खरसावां अलग हो गया। तो ये पांच आप याद रखिए और ये पांच आपके जो है आकांक्षी ज़िले में नहीं आते हैं, उसको छोड़कर बाकी जितने उन्नीस ज़िले हैं ना सा, सारे के सारे आपके आकांक्षी ज़िले में आते हैं। चलिए फरवरी मंथ का और एक एक और इम्पोर्टेंट बात समझ लीजिए इसमें कि ये जो आकांक्षी ज़िले की जो रैंकिंग होती है, डेल्टा रैंकिंग, इसे हर मंथ जारी किया जाता है। हर मंथ यानी कि जो फरवरी मंथ का जो डेटा आया होगा ना, उस डेटा में ना टॉप फाइव को देखा जाता है। टॉप फाइव में कभी कभार होता है कि झारखंड का कोई भी ज़िला ना हो, और कभी ऐसा होता है कि किसी कैटेगरी में कोई ज़िला फर्स्ट या सेकंड ऐसा कुछ पोजीशन में रहता है। तो हम लोगों को टॉप फाइव देखना है और आखिरी में अगर कोई ज़िला आ रहा है टोटल ओवरऑल में या फिर किसी कैटेगरी में, उसे याद रखना है। चलिए, क्योंकि सब तो याद रख पाना मुमकिन नहीं है ना, क्योंकि ये साल में नहीं आता है, ये मंथली इस डेटा को रिलीज़ किया जाता है। तो इसमें पूछा गया है एजुकेशन फील्ड में आपका फरवरी मंथ में, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, एक्चुअली यहाँ पे मिसिंग, हाँ नहीं नहीं, ये है ऑप्शन नंबर बी गुमला, इसका गुमला करेक्ट हो जाएगा। और सबसे खराब प्रदर्शन अगर किसी जिला का रहा है ओवरऑल में तो ये पाकुड़ का रहा। टोटल कितना बताया था, एक सौ बारह, एक सौ बारह में से पाकुड़ कितने जगह स्थान पर रहा है, एक सौ ग्यारहवें स्थान पे। चलिए कुछ पॉइंट्स जिन्हें देख लेते हैं। गुमला को शिक्षा के क्षेत्र में देश भर के एक सौ बारह आकांक्षी जिलों में तीसरा स्थान मिला है। नीति आयोग की ओर से फरवरी दो हज़ार इक्कीस के लिए शिक्षा को लेकर रैंकिंग जारी की गई है। इससे पूर्व नवंबर दो हज़ार बीस में रामगढ़ को देश में पहला स्थान मिला था। आकांक्षी जिला में ये आपका यहाँ फरवरी की बात हो रही है। पाकुड़ की स्थिति सबसे खराब है। पाकुड़ को देश भर के एक सौ बारह जिलों जिलों में एक सौ ग्यारहवां स्थान मिला है। चलिए फोर्थ क्वेश्चन है, पुस्तक personality trait value and occupational aspiration among high school tribal students के लेखक का क्या नाम है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Shashi Kapoor ने इस किताब को लिखा है और इस किताब का विमोचन किया गया है रांची यूनिवर्सिटी के पूर्व कुलपति रमेश पी पांडे के द्वारा। और अभी वर्तमान में अगर पूछ ले कुलपति कौन है तो आपका आंसर हो जाएगा कामिनी कुमार जी। चलिए कुछ पॉइंट से जिन्हें देख लीजिए, इसमें तो कुछ है नहीं उसका कुछ खास बताने के लिए। एक ही पॉइंट है कि इसके इसका विमोचन किनके द्वारा किया गया है, रमेश पी पांडे जी के द्वारा, और इस कब किया गया है, अट्ठारह मार्च को। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन, हाँ ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, झारखंड से किनका चयन राम मनोहर लोहिया स्मृति राष्ट्र पुरस्कार दो हज़ार बीस के लिए किया गया है? यह काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस प्रकार के तीन चार अवार्ड्स हैं। आपका क्या हो गया, श्रीलाल शुक्ल स्मृति पुरस्कार हो गया, उसके बाद आपका हो गया रामकृष्ण कथा स्मृति पुरस्कार हो गया, उसके बाद शैलप्रिय स्मृति पुरस्कार हो गया। ये तीन चार अवार्ड से आप चिंता नहीं करिए। जो सेकंड पार्ट होगा ना अवार्ड्स का, उसमें आपको ये चीज़ डिटेल में मैं मैं बता दूंगा। टोटल 50 अवार्ड्स हम लोग उसमें डिस्कस करने वाले हैं और इसमें इन सभी को अप टू मार्च मैं कवर करने वाला हूँ, ताकि अवार्ड से आपका कोई भी क्वेश्चन छूटे नहीं। साथ में जो चार कैटेगरी में हमेशा बोलता हूँ, अवार्ड्स किन किन्हें दिया गया है, किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा दिया गया, क्यों दिया गया, इन सभी पर भी हम लोग डिस्कस करेंगे। चलिए, तो इस इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा राम मनोहर लोहिया मेमोरियल अवार्ड जो है ये दिया गया है अनुज सिन्हा जी को। अब अनुज सिन्हा कौन है? ये भी बहुत फेमस पर्सन है झारखंड के, ये प्रभात खबर न्यूज़पेपर के संपादक हैं और इन्होंने बहुत सारी किताब लिखी। आपको याद होगा दिसोम गुरु शिबू सोरेन नामक एक किताब आई थी ना, ये किताब इन्हीं के द्वारा ही लिखी गई थी। चलिए कुछ पॉइंट्स है जिन्हें आप याद रखिए। एक्चुअली दो अवार्ड्स है इसमें जिसे आपको याद रखना है। प्रभात खबर के कार्यकारी संपादक अनुज सिन्हा को पत्रकारिता के क्षेत्र में बेहतर कार्य के लिए स्वर्गीय राम मनोहर लोहिया स्मृति राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। ये आपका है इक्कीस, बाईस, तेईस तारीख को पुरी में एक सेरेमनी ऑर्गेनाइज की जाएगी, उसमें इन्हें सम्मानित किया जाना है। अनुज सिन्हा एक वरिष्ठ पत्रकार होने के साथ साथ एक लेखक भी हैं। अभी तक इनके द्वारा कुल आठ पुस्तकों का विमोचन किया गया जो इनके द्वारा लिखी गई हैं। जमशेदपुर की दिव्या अग्रवाल को मौलिक व शोध कार्य के क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए स्वर्गीय भंवरलाल सिंघी स्मृति पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। तो वहीं पर अगर आपसे ऑप्शन में पूछ लेता कि भंवरलाल सिंघी स्मृति पुरस्कार किन्हें मिल रहा है, तो आपका आंसर हो जाता option number A, Divya Agarwal ji को। किस फील्ड में अच्छा काम करने के लिए? टेक्नोलॉजी के फील्ड में। कहाँ से है ये? ये जमशेदपुर से है। चलिए, इन्हें इन्हें अवार्ड कब देने का है? अट्ठारह नहीं सॉरी उन्नीस, बीस और इक्कीस मार्च को पुरी जो आपका उड़ीसा में पड़ता है होने वाले अखिल भारतीय मारवाड़ी युवा मंच के थर्टी थर्ड राष्ट्रीय अधिवेशन में इन्हें सम्मानित किया जाएगा। चलिए, कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर टाइप्स के हैं जी। यहाँ से जितने क्वेश्चन है ना छः से आठ, सभी के सभी आपके इंडस्ट्रियल पॉलिसी 2021 पर बेस्ड हैं। चलिए, सिक्स्थ क्वेश्चन है आपका, झारखंड के किस जगह को खाद्य प्रसंस्करण उद्योग के हब के रूप में अपग्रेड किया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, बरही औद्योगिक क्षेत्र को। चलिए कुछ पॉइंट्स है जिन्हें देख लीजिए। झारखंड सरकार के द्वारा food and meat processing park का निर्माण किया जा रहा है। बरही जो कि हजारीबाग में है, औद्योगिक क्षेत्र को खाद्य प्रसंस्करण उद्योग के हब के रूप में अपग्रेड किया जाएगा। खाद्य और मांस प्रसंस्करण इकाइयों के लिए कुल 36 एकड़ से अधिक भूमि आरक्षित की गई है। चलिए सातवां क्वेश्चन है, झारखंड सरकार के द्वारा लघु उद्योगों में निवेश करने वाले को वालों को कितने साल तक की एस जी एस टी में छूट दी जाएगी? देखिए यहाँ पे एस जी एस टी की बात की जा रही है, ना कि जी एस टी की। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, ये दोनों में डिफरेंस होता है। जब इकोनॉमिक्स, रमेश सर की इकोनॉमिक्स अगर आपने पढ़ी है, उस किताब काफ़ी अच्छी बुक है, आप ज़रूर पढ़िएगा अगर आप मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो।
मतलब जेपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो। तो इसकी उसी बुक में इसे डिफरेंशिएट बड़े अच्छे से किया गया है। चलिए खैर इस क्वेश्चन के लिए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा पाँच साल के लिए। ये किसके लिए है? ये आपका लघु उद्योग यानी कि स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री अगर कुछ इन्वेस्ट कर रही है, इन्वेस्ट करना चाह रही है, तो उसके लिए टाइम ड्यूरेशन है पाँच साल, हंड्रेड परसेंट आपका एस जी एस टी माफ रहेगा। लेकिन अगर कोई लार्जर इंडस्ट्री इन्वेस्ट कर रही है तो उसके लिए यही ड्यूरेशन सात से नौ साल तक का रहेगा। चलिए कुछ पॉइंट्स है जिन्हें देख लीजिए। झारखंड में निवेश का अनुकूल माहौल बनाने के लिए झारखंड सरकार द्वारा एस जी एस टी में पाँच साल तक के लिए सौ प्रतिशत तक का छूट दिया जाएगा। इसमें आपका नया, नए उद्यमियों, स्टार्टअप, लघु उद्योगों को शामिल किया गया है। बड़े उद्योगों के लिए यही प्रावधान क्रमशः सात और नौ साल के लिए लागू किया जाएगा। आठवां क्वेश्चन है, झारखंड के किस जिला में फार्मा पार्क और फूड प्रोसेसिंग पार्क का निर्माण किया जाएगा? ये किया जा रहा है भी, इक्कीस में भी इसे शामिल किया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चान्हो प्रखंड, जो कि रांची जिला में पड़ता है। कुछ पॉइंट्स है जिन्हें देख लीजिए। झारखंड के उद्योग विभाग के द्वारा रांची के चान्हो प्रखंड में फार्मा पार्क और फूड प्रोसेसिंग पार्क का निर्माण किया जाएगा। उद्योग विभाग ने फार्मा पार्क बनाने के लिए 35 एकड़ का ओपन एरिया आरक्षित किया है। योजना के अनुसार अनुसार सूक्ष्म, लघु, मध्यम और बड़े पैमाने पर फार्मा उद्योगों को आवंट, आवंटन के लिए 55 भूखंड प्रस्तावित किए गए हैं। चलिए प्रीवियस कुछ क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं। झारखंड में इको रिट्रीट फेस्टिवल की शुरुआत फरवरी में किस जगह से की जाएगी? इसे ओमिट कर दीजिए आप, जब भी होगा आपका नेतरहाट से ही होगा। आप सभी ने इसका करेक्ट आंसर दिया था। देखिए आप आंसर जरूर करने की कोशिश करिए, इससे होता क्या है, अगर आप सही आंसर करते हैं ना तो आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट अप होगा। अगर आपसे बाय चांस गलत आंसर हो गया ना, आप सीखिएगा इससे, ये तो एक तरह से विन विन सिचुएशन हो गया ना, इसमें कुछ खोने का है ही नहीं, इसीलिए आप आंसर ज़रूर करें। चलिए आज के लिए आपका क्विज क्वेश्चन है, हाँ ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फूलो झानो आशीर्वाद योजना के तहत ग्रामीण महिलाओं को रोजगार के लिए कितने हज़ार रुपए बिना ब्याज के दिए जाते हैं? इस आपके ऑप्शन है पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार या बीस हज़ार। चलिए फूलो झानो योजना की बात की गई है तो ये किससे रिलेटेड है? ये रिलेटेड है आपका सड़क किनारे जो अभी हरिया दारू बे, बेचने वाली महिलाओं को मुख्य रोजगार की धारा से जोड़ने के रिलेटेड है ये चीज़। चलिए ठीक है, आज अपने आंसर को आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिए। चलिए मिलते हैं अवार्ड्स, अवार्ड्स वाले सेक्शन के साथ। चलिए thanks for watching this video.